खंड शिक्षा अधिकारी के लिए हम लोग जनगणना के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। ये जनगणना नगरीकरण, जिसमें भारत की जनगणना, उत्तर प्रदेश की जनगणना, इसके अलावा नगरीकरण के आंकड़े और कुछ करंट के मुद्दे और जो धार्मिक जनगणना हुई उसके भी आंकड़े सम्मिलित रहेंगे। सारे प्रश्न इन दो वीडियोस में हो जाएंगे। एक वीडियो आ चुका है पचास प्रश्नों का, आज का वीडियो पचास प्रश्नों का है। सौ प्रश्न सॉल्व कर लेंगे, काफी इसमें से आपके सॉल्व हो जाएंगे और मेरा यह मानना है कि यहीं से आपके सारे प्रश्न आ जाएंगे एग्जाम्स में। दूसरी बात है दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम ग्रुप का, आप लोग उस लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं ग्रुप को, वहां पर सारे पीडीएफ और वीडियोस पा सकते हैं खंड शिक्षा अधिकारी से संबंधित। इसके अलावा यदि अगर कोई ज्वाइन नहीं हो पा रहा है दिए हुए लिंक से, तो लिंक को डायरेक्ट कॉपी करें और पेस्ट कर दे जाकर के सर्च बॉक्स में, या फिर सर्च बॉक्स में हमारे ग्रुप का नाम UPPSC BEO group, उसमें आप क्लिक सर्च करिए तो अपने आप मेरे चैनल का नाम आ जाएगा। ठीक है, काफ़ी लोग मेरे नाम से डुप्लीकेट चैनल्स बनाते हैं, लेकिन आपको मेरे वीडियोस और पीडीएफ मिल जाएंगे, आपको समझ में आ जाएगा मेरा चैनल है। चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में सबसे जन्म दर सबसे कम है? तो जन्म दर सबसे कम कहाँ है दोस्तों? यूरोप में जो है जन्म दर सबसे कम है। संक्रमण की चौथी अवस्था में पहुंच चुका है यूरोप, भारत अभी तीसरी अवस्था में ही है। तो जन्म दर जो है सबसे कम यूरोप में है। यूरोप में मैक्सिमम विकसित देश होते हैं। भारत ने निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता पाई जाती है? ग्रामीण जनसंख्या मैंने पिछले वीडियो में बताया था, हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। ग्रामीण साक्षरता सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है भारत में? केरल में। केरल में ग्रामीण हो, शहरी हो या पूर्ण साक्षरता पूरे प्रदेश की मिलाकर हो, तीनों ही केरल में ही सबसे ज्यादा है। स्त्री पुरुष भी अलग से पूछे तो केरल में ही है। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक और सबसे कम क्षेत्रफल वाले जनपद कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश में पूछ रहा है, लखीमपुरी सबसे ज्यादा क्षेत्रफल वाला है, संत रविदास नगर जिसको भदोही भी आप कहते हैं, ये सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है। जनगणना 2011 के अनुसार देश में कुल कितने जिले हैं? तो जो 2011 की जनगणना के अनुसार पूछ रहा है, देश में कुल 640 जिले हैं। अभी बढ़ गए हैं, लेकिन ये 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा है। जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से सर्वाधिक साक्षर कौन है? तो जैन धर्म के लोग सर्वाधिक साक्षर हैं। जो धार्मिक जनगणना हुई थी उसमें जैन धर्म के लोग सर्व सबसे ज्यादा साक्षर। जैन के बाद दूसरे स्थान पे क्रिश्चियन आते हैं, ईसाई आते हैं, फिर बौद्ध तीसरे स्थान पे, फिर सिख, फिर हिंदू और लास्ट में मुस्लिम। तो ये क्रम वाइज भी आप याद कर सकते हैं। पूरे भारत की कितनी साक्षरता है आपको पता है, 73% है पूरे भारत की।
अगर जनसंख्या पूछी जाए तो दोस्तों तो सबसे ज्यादा हिंदुओं की जनसंख्या है, कितनी है? 79.8 परसेंट। मुस्लिमों की जनसंख्या 14.2 प्रतिशत है, ठीक है। उसके बाद ईसाई, ईसाई तीसरे नंबर पे आते हैं, याद रखिएगा 2.3 परसेंट। फिर सिख आते हैं 1.7 परसेंट और उसके बाद आते हैं बौद्ध आपके 0.7 परसेंट, फिर जैन आते हैं सबसे कम ये 0.4 परसेंट। अन्य धर्मों के लिए लोग जो है 0.7 परसेंट, धर्म नहीं बताने वाले या जिनको नास्तिक भी आप कह सकते हैं ऐसे लोग भी हैं देश में 0.2 परसेंट। ओके, फिर है जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में जीरो से छह वर्ष की आयु समूह के बच्चों का यौन अनुपात कितना है? तो जीरो से छह वर्ष की आयु का पूछ रहा है, शिशु लिंगानुपात पूछ रहा है, अर्थात 1000 बच्चों में जो बच्चियाँ हैं उनकी संख्या कितना है, तो 919 है। आपको ये मालूम हो कि जो पुरुषों की महिलाओं की तुलना में जो 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएँ हैं, लिंगानुपात है वो कितना है, 943 है। इसके पहले 2001 से तुलनात्मक अध्ययन करें तो दो नौ सौ तिरालीस जो है बढ़ गई है। नौ सौ तिरालीस ये जो है पुरुषों की महिलाओं का की तुलना जो की जाती है लिंगानुपात की वो बढ़ गई है, जबकि जो शिशु लिंगानुपात है वो घट गया है, जो कि ये चिंता का विषय भी है। इसीलिए जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाएँ चलाई गई हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में 10 लाखी नगरों की संख्या कितनी है? तो कुल तिरपन दस लाखी नगर हैं दोस्तों, ठीक है। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें 2011 जनगणना के अनुसार पुरुष और स्त्री के साक्षरता के प्रतिशत दरों में न्यूनतम अंतर है? अधिकतम अंतर भी पूछता है वो राजस्थान में है, सबसे ज्यादा अंतर पुरुषों की शिक्षा में और महिलाओं की शिक्षा में, तो असमानता शैक्षिक रूप से सबसे ज्यादा राजस्थान में है। सबसे कम असमानता कहाँ पे है? मेघालय में है। जनगणना 2011 के अनुसार देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में निवास करती है? सोलह दशमलव पांच एक प्रतिशत। नगरी गलियारा संबंधित है। जो नगरी गलियारा है दोस्तों मुख्यतः जो अर्बन जो समस्याएँ होती है, स्पेस रिलेटेड जो समस्याएँ प्रॉब्लम्स होती हैं उससे संबंधित होता है। इसका सही उत्तर होगा नगरीय परिवहन संकटों से संबंधित है, ठीक है। ये आवागमन से मुख्यतः संबंधित होती हैं। विश्व में निम्नलिखित में से कौन वृहत मानव जमघट नहीं है? तो सबसे कम जनघनत्व दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है, इनमें से तो दक्षिण अमेरिका इसका उत्तर होगा बी। जनगणना आकलन रिपोर्ट प्रदर्शित करती है। देखिए ये करंट का प्रश्न है, जनगणना आकलन रिपोर्ट हमेशा बदलती रहती है, आकलन करती है। जो इसके पहले 2018 में जनगणना आकलन सॉरी 17 में जो जनगणना आकलन रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार 2020 तक भारत का जो औसत उम्र 29 वर्ष हो जाना था। हालाँकि इस प्रश्नों को अभी आप छोड़ दीजिए।
उत्तर वो करंट के सेक्शन में करवाएंगे। उत्तर प्रदेश में पुरुषों की जीवन प्रत्याशा, तो यह भी बदलती रहती है दोस्तों। हालांकि पुरुषों की उत्तर प्रदेश में पूछा है तो बासठ दशमलव सात वर्ष ये 2011 की जनगणना के अनुसार है, तो उस जनगणना के अनुसार ही आप बताइएगा बासठ दशमलव सात वर्ष उत्तर प्रदेश के पुरुषों का जो जीवन प्रत्याशा है वो है। नगरीय अधिवास की सबसे छोटी इकाई, अच्छा प्रश्न है, नगरीय अधिवास की सबसे छोटी इकाई दोस्तों नगरीय हैमलेट होता है। नगरीय हैमलेट जो है, जो नगरीय अधिवास मतलब अधिवास, अधिवास क्या होता है, रहने की जगह, तो सबसे छोटा जो है इकाई जो है नगरीय हैमलेट होता है। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें शिशु जनसंख्या का प्रतिशत भाग ग्रामीण क्षेत्रों में न्यूनतम है? तो शिशु जनसंख्या का प्रतिशत भाग ग्रामीण क्षेत्रों में केरल में जो है न्यूनतम है। जो ये राज्य दिए हैं सबसे कम केरल में ग्रामीण क्षेत्रों में शिशु रहते हैं, शिशु जनसंख्या। निम्नलिखित में से कौन एक राज्य आर्थिक दृष्टि से सबसे ऊपर किंतु लिंगानुपात के आधार पर सबसे नीचे, ये पूछा जा चुका है दो हज़ार I think सत्रह या अठारह के प्रीलिम्स का यह क्वेश्चन है, ठीक है, शायद 2017 के प्रीलिम्स का क्वेश्चन है ये। तो लिंगानुपात पूछा था, इसमें महाराष्ट्र और हरियाणा में काफी लोगों को कंफ्यूजन थी और अंततः आयोग ने हरियाणा को ही इसका उत्तर माना था, क्योंकि लिंगानुपात की दृष्टि से हरियाणा सबसे नीचे है। वहीं पर अगर आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो भी काफ़ी हरियाणा ऊपर ही आता है, कि काफ़ी प्रगति की है पिछले कई दशकों में, तो मुख्यतः दो दशकों में काफ़ी प्रगति हरियाणा ने की है, तो सी ही इसका जो है उत्तर सही है। दक्षेस देशों में सर्वाधिक जनघनत्व, जनसंख्या घनत्व, देखिए जब आर्थिक दृष्टि से आप ऊपर देखते हैं तो आर्थिक दृष्टि से कई चीजें आती है दोस्तों। आर्थिक दृष्टि में केवल आपका जीडीपी नहीं आता, जीडीपी के मामले में तो महाराष्ट्र बहुत बड़ा है, ठीक है, लेकिन अन्य चीजें भी आती हैं, लोगों का विकास कैसा है वहां पे, किस तरह की प्रति व्यक्ति आय कितनी है, ये सब भी देखा जाता है, तो हरियाणा काफी ऊपर आ जाता है। दक्षेस देशों में, सार्क कंट्रीज में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है? बांग्लादेश में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व पाया जाता है सार्क कंट्रीज में देखा जाए तो। निम्नलिखित नगरों में से किसमें मलिन बस्ती जनसंख्या सर्वाधिक है? तो मलिन बस्ती जो है सबसे ज्यादा कहाँ है दोस्तों? दिल्ली में जो है सबसे ज्यादा जनसंख्या मलिन बस्ती में निवास करती है। भारत में नग, अगर उत्तर प्रदेश में पूछा जाए तो दोस्तों उसका उत्तर होगा मेरठ, ठीक है ना। भारत में नगरीकरण में सर्वाधिक दशकीय प्रतिशत वृद्धि देखी गई है। कहां पे? भारत में नगरीकरण में सर्वाधिक दशकीय प्रतिशत वृद्धि देखी गई है। किस दशक में देखी गई है? ये नगरीय नगरीकरण में पूछ रहा है दोस्तों। जनसंख्या में हमने पिछले जो वीडियो है उसमें बताया था। तो इकहत्तर से इक्यासी का जो दशक है उसमें नगरीकरण में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि भारत में देखी गई है। वहीं अभी जनसंख्या वृद्धि देखी जाए तो सबसे ज्यादा किस दशक में रहा है? इकसठ से इकहत्तर वाले में रहा है। तो ये नगरीकरण है और वो जनसंख्या है, दोनों में अंतर है। 2011 की जनगणना से संबंधित धार्मिक आंकड़ों के अनुसार भारत के किस समुदाय में सबसे कम लिंगानुपात है? तो सबसे कम जो है लिंगानुपात दोस्तों सिखों में है, सबसे कम है, और सबसे ज्यादा यदि पूछे तो ईसाइयों में है, ठीक है ना, एक हजार के ऊपर है। उसमें महिलाएं ज्यादा हैं ईसाइयों में, पुरुष कम है, एकमात्र वही समुदाय है। विश्व की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? ये वर्ल्ड की जनसंख्या वृद्धि दर पूछ रहा है, तो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट पूछ रहा है, वर्ल्ड की कितनी है? लगभग 1.10 प्रतिशत वार्षिक वृद्धि दर है विश्व की जनसंख्या की। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर कितनी है? तो महिला साक्षरता दर उत्तर प्रदेश में 57.2% है। उत्तर प्रदेश की कुल अगर साक्षरता पूछी जाए तो कितनी है? 67.7% है, जिसमें महिलाओं की 57.2% है और जो पुरुषों की साक्षरता दर है 77.3% है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक काल भारत में मध्यम नगरीकरण की अवस्था से विशेषित है? अर्थात इस काल में सबसे मध्यम, अर्थात न तो बहुत ज्यादा न बहुत कम नगरीकरण की अवस्था से विशेषित है, इसको इस रूप में निर्धारित किया गया है। तो 1931 से 61 तक का जो दशक है दोस्तों, इसको मध्यम नगरीकरण के रूप में विशेषित किया जाता है भारत में, ठीक है। याद रखिएगा, पूछा जा चुका है और इसका उत्तर 1931 से 61 आयोग ने माना था। विश्व में निम्नलिखित भाषाओं में से किस एक को सर्वाधिक बोलने वाले व्यक्ति हैं? अर्थात इन भाषाओं में जो चार भाषाएँ दी हैं इसमें से सर्वाधिक बोलने वाले व्यक्ति किसमें हैं, सबसे ज्यादा कौन सी बोली जाती है दोस्तों? तो दोस्तों अपना बंगाली, बंगाली अपने इंडिया में तो बोली ही जाती है, पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा में भी कुछ जगह, और बंगाली जहाँ रहते हैं, प्लस बांग्लादेश में इतनी भारी जनसंख्या है वहां पे बोली जाती है बंगाली। तो सबसे ज्यादा बंगाली भाषा है। तो थोड़ा आप ट्रिक्स लगाएँगे, अगर दिमाग यूज करेंगे तो आप पहुँच जाएँगे उत्तर तक। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही है? <clears throat> Bharat में सर्वोच्च जनसंख्या घनत्व उत्तर प्रदेश में है, गलत है। कहाँ है दोस्तों? ये बिहार में है। हाँ? भारत में सर्वोच्च स्त्री पुरुष अनुपात अर्थात लिंगानुपात हिमाचल प्रदेश में है, गलत है। कहाँ पे है दोस्तों? केरल में है। भारत में सर्वोच्च जनसंख्या वृद्धि दर पश्चिम बंगाल में है, गलत है दोस्तों। ये कहाँ पे है? अपने सबसे ज़्यादा अगर केंद्र शासित प्रदेशों में पूछा जाए और राज्य केंद्र शासित मिलाकर पूछा जाए तो दादरा और नगर हवेली दोस्तों 55.88 परसेंट है उसकी वृद्धि दर। वहीं अगर केवल राज्यों में पूछा जाए तो मेघालय है जहां पे जनसंख्या वृद्धि कितनी हुई 27.95 परसेंट, तो ये भी गलत है, पश्चिम बंगाल नहीं। चौथा है भारत में न्यूनतम साक्षरता दर बिहार में है, ये बिल्कुल सही है, तो डी ही इसका उत्तर होगा। योजना आयोग द्वारा 2000, योजना आयोग चूंकि अब खत्म हो गया, अब नीति आयोग हो गया है, लेकिन जनगणना जब हुई थी तो योजना आयोग अस्तित्व में था। द्वारा 2011-12 में कितने राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में साक्षरता दर तो 85 परसेंट से अधिक करने का लक्ष्य था, जिसे जनगणना 2011 के अनुसार प्राप्त कर लिया गया है। तो अति महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, कितने के प्राप्त कर दिया गया है? 10 का, ठीक है। 10 राज्यों में केंद्र शासित प्रदेशों में साक्षरता दर 85 परसेंट से अधिक का जो लक्ष्य था वो प्राप्त कर लिया गया है। उत्तर प्रदेश में जनसंख्या का सर्वाधिक सांद्रण कहाँ पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में जनसंख्या का सर्वाधिक सांद्रण अर्थात घनत्व पूछ रहा है। जनसंख्या, देखिए सांद्रण मतलब होता है एक प्रकार से घनत्व। जनसंख्या और जनसंख्या घनत्व, जन, जमघट, इन सब में अंतर समझिएगा। कभी-कभी घनत्व नहीं देकर उसकी जगह सांद्रण पूछ लेगा, घनत्व पूछ लेगा, जन जमघट पूछ लेगा। ये सब आपको शब्द पकड़ने हैं, ठीक है। तो सांद्रण कहाँ पाया जाता है? कानपुर में सबसे ज्यादा जनघनत्व। संसार का सबसे बड़ा नगरीय समूह कौन सा है? सो दोस्तों इस वाले में जो है उत्तर आजमगढ़, सॉरी ठीक है, इसको क्रम से थोड़ा आप याद रखिएगा। पहले स्थान पे गाजियाबाद आएगा, गाजियाबाद में सबसे ज्यादा जनघनत्व है, उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं। उसके बाद वाराणसी है, तीसरे स्थान पे लखनऊ है, चौथे स्थान पे भदोही है जनघनत्व के मामले में, और पांचवें स्थान पे कानपुर नगर है। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन में नहीं है तो कानपुर इसमें सही हो जाएगा, डी इसका उत्तर है। संसार का सबसे बड़ा नगरीय समूह कौन सा है? सबसे बड़ा नगरीय समूह संसार में, हमने कल वाले वीडियो में भी जो 50 परसेंट वाले थे उसमें भी बताया था आपको, टोक्यो योकोहामा वाला जो एरिया आता है वो सबसे ज्यादा, सबसे बड़ा जो है नगरीय समूह है विश्व का, टोक्यो। भारत के साक्षर राज्यों का अवरोही क्रम, अवरोही मतलब उतरते हुए ऊपर से नीचे, साक्षर राज्यों का अवरोही क्रम, तो सबसे ज्यादा साक्षरता पहले स्थान पर केरल हो जाएगा, तो बाकी दोनों तो ऐसे ही कट जाएंगे, तो केरल, फिर उसके बाद दूसरे स्थान पे दोस्तों मिजोरम, फिर गोवा और फिर त्रिपुरा।
जन 2011 की भारत की जनगणना के लिए आदर्श वाक्य क्या था? तो आदर्श वाक्य क्या था? अवर सेंसस अवर फ्यूचर, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश में साक्षर व्यक्तियों की जो प्रतिशत वृद्धि हुई, जनसंख्या जो साक्षर व्यक्तियों की कितनी हुई दोस्तों? तो तेरह दशमलव तीन छह प्रतिशत वृद्धि हुई साक्षर व्यक्तियों की प्रतिशत में। निम्नलिखित राज्यों में किसमें अनुसूचित जातियों का प्रतिशत अनुपात सर्वाधिक था? तो अनुसूचित जातियों का प्रतिशत अनुपात जो है, प्रतिशतता अनुसूचित जातियों की पंजाब में है और जनसंख्या कहाँ पे सबसे ज्यादा है दोस्तों? अपने उत्तर प्रदेश में। नील घाटी तथा जावा द्वीप में उच्च जनसंख्या घनत्व होने के प्राथमिक कारण क्या है? जो नील घाटी है, नील नदी की घाटी जो है, और जो जावा द्वीप है जो इंडोनेशिया के पास है, उसमें उच्च जनसंख्या घनत्व जो पाया जाता है उसका प्राथमिक कारण क्या है? उसका प्राथमिक कारण एक ही है, जनसंख्या कहाँ ज्यादा पाई जाती है दोस्तों? जहाँ पे खेती बाड़ी हो, मैदानी मैदानी इलाके हों, ठीक है, या डेल्टा बना रही हो वहां पर कुछ नदियां, पीने का पानी हो, सर्वसुलभ चीजें हो, ठीक है, तो वो कहाँ पर है? जहां पे सघन कृषि होगी। तो सघन कृषि के कारण सघन जनसंख्या वास करती है। सी इसका उत्तर होगा। जब जनसंख्या विशेषज्ञ भारत को मिलने वाली संभावित जनसांख्यिकी बोनस की बात करते हैं, जनसांख्यिकी बोनस की बात करते हैं, तो उनका आशय निम्नलिखित में से किस तथ्य से होता है, किसकी वृद्धि से होता है? तो दोस्तों इसका उत्तर सीधा, बहुत आसान प्रश्न है यह। जनसंख्या में उत्पादनकारी आय समूह वृद्धि, जो उत्पादनकारी आय समूह है, गैर उत्पादनकारी आय समूह कौन सा है? जीरो से चौदह वर्ष अमूमन और पैंसठ प्लस वाले, इनके बीच वाले मुख्यतः जो आ, कहा जाता है युवा जो अवस्था, जो युवा होते हैं, ये उत्पादन करता होते हैं, ठीक है, ये देश में विश्व के उत्पादन में योगदान करते हैं। तो इनकी जनसंख्या इन, इनमें जो वृद्धि होगी तो इसको जनसांख्यिकी बोनस कहा जाता है। भारत इस स्थिति में है इस समय। भारत का न्यूनतम नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो सबसे सबसे कम नगरीकृत राज्य हिमाचल प्रदेश है, हमने आपको कल जिक्र किया था। नगर में सबसे कम जनसंख्या वास करती है यहाँ पे। दिए गए देशों के संदर्भ में कुल जनसंख्या का अवरोही क्रम, तो कुल जनसंख्या का अवरोही क्रम हमने पिछले वीडियो में भी चर्चा की थी, लेकिन ये देश अलग हैं। तो सबसे ज्यादा जनसंख्या जो है दोस्तों रूस में है, फिर जर्मनी है, फिर यूके है, फिर फ्रांस है। ये प्रमुख प्रमुख कंट्रीज हैं दोस्तों। तो इन जो विश्व के ऐसे देश जो लाइमलाइट में रहते हैं, बड़े देश हैं, शक्तिशाली देश हैं, उनके बारे में भी आपको क्षेत्रफल, जनसंख्या, नगरीकरण, इन सब के बारे में जानकारी रहनी चाहिए।
उत्तर प्रदेश में एसटी का सर्वाधिक सांद्रता, जो एसटी है, जनजातियां हैं, वो सबसे ज्यादा सांद्रता, सबसे ज्यादा घनत्व कहाँ पे है? लखीम, लखीमपुर खीरी में सबसे ज्यादा पाई जाती हैं। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर का अंतराल कितना है? जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार। सो दोस्तों इसको आप सोनभद्र करिए, सोनभद्र होगा इसका उत्तर। सोनभद्र में सबसे ज्यादा जनसंख्या निवास करती है अनुसूचित जनजातियों की। ये जो लखीमपुर खीरी है, यहाँ पर वन सबसे ज्यादा क्षेत्रफल, जो सर्वाधिक वन वनावरण है उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा लखीमपुर खीरी में है। सोनभद्र में एसटी की सर्वाधिक सांद्रता पाई जाती है, अर्थात जन, जो जनसंख्या वो भी, जनसंख्या घनत्व भी इनका सबसे ज्यादा पाया जाता है। प्रतिशतता में भी ये सबसे ज्यादा यहीं पर पाए जाते हैं सोनभद्र में। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर का जो अंतराल है वो कितना है? ये अंतराल दोस्तों के सोलह दशमलव तीन जीरो प्रतिशत का है। जो कुल व्यक्ति हैं, जो कुल साक्षरता दर है भारत की तिहत्तर प्रतिशत है, जिसमें पुरुषों की साक्षरता दर कितनी है? अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत है। महिलाओं की साक्षरता दर कितनी है? Sixty four point six percent है। तो इसमें से आप 64.6 घटा देंगे तो ये आ जाएगा 16.3 या सोलह दशमलव थ्री जीरो परसेंट आ जाएगा। ये उत्तर होगा, ए इसका उत्तर है। तो तीनों आंकड़े ही आप याद रखिए। यदि जन्म और मृत्यु दर समान है तथा अंतः या बाह्य प्रयोजन नहीं होता, ये आया हुआ प्रश्न है, तो जनसंख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो इसे क्या कहा जाता है? कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है। तो इस, इसको कहते हैं शून्य जनसंख्या वृद्धि, शून्य जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश ने सरकारी तौर पर अर्थात कानूनी तौर पर परिवार नियोजन कार्यक्रम को सबसे पहले अपनाया? तो अपना भारत महान है वह देश, पहला विश्व का जिसने परिवार नियोजन कार्यक्रम को सरकारी तौर पर कानूनी तौर पर अपनाया था। एशिया में मातृ मृत्यु दर सबसे ज्यादा कहाँ है, उच्चतम कहाँ है? एशिया में पूछ रहा है। तो दोस्तों अफगानिस्तान में सबसे ज्यादा मातृ मृत्यु दर है, उच्चतम है वहां। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक कौन सा है? तो जनसंख्या वितरण को इनमें से सबसे ज्यादा कौन सा प्रभावित करता है? जलवायु। जलवायु बहुत ज्यादा इफेक्ट डालता है। जैसे कि आप अंटार्कटिका में देख लीजिए, आर्कटिक में देख लीजिए, वहां जनसंख्या नगण्य है, नहीं पाई जाती है। भारत जैसे देशों में और शीतोष्ण कटिबंध जहां पे, वहां पे आपको खूब ढेर सारी जनसंख्या दिखाई पड़ेगी, सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व पाया जाएगा। ठीक है, तो जलवायु सबसे ज्यादा डिसाइड करती है भारत में, क्योंकि जलवायु अन्य चीजों, वनस्पति को भी डिसाइड करती है, कृषि कैसी होगी डिसाइड करती है, सब कुछ जलवायु पर ही निर्भर करता है प्रकार से। भारत के कौन से प्रकार के नगरों में जनसंख्या वृद्धि दर उच्चतम है? किस प्रकार के नगरों में जनसंख्या वृद्धि दर उच्चतम है? तो जो पहले फर्स्ट वर्ग के नगर हैं, जैसे आपका मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, चेन्नई हो गया, इस, इस वर्ग के जो नगर होते हैं इनकी जनसंख्या वृद्धि दर उच्चतम है, क्योंकि वहां पर प्रवास बहुत ज्यादा होता है, आव्रजन बहुत ज्यादा होता है। देखिए एक चीज आप याद रखिएगा हमेशा के लिए, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में बताना मैं आप भूल गया था आपको, ठीक है ना। जो भारतीय जनगणना विभाग है उसके द्वारा भारतीय जो नगर हैं उनको उनकी जनसंख्या के आधार पर कुल छह वर्गों में विभाजित किया गया है, कुल छह वर्गों में। अब मैं बोल रहा हूं, आप कहीं पर नोट अवश्य कर लीजिए। जो प्रथम वर्ग में आते हैं, वर्ग प्रथम में, जिसमें जिसका उत्तर, जो ये इस प्रश्न का उत्तर भी है, जो प्रथम वर्ग में आते हैं उसमें वो नगर आते हैं जहां पर एक लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगर हैं, ठीक है, तो इन्हें ही मुख्यतः शहर कहा जाता है। जो द्वितीय वर्ग के में आते हैं उसमें पचास हजार से निन्यानवे हजार तक की जनसंख्या निवास करती है। तृतीय वर्ग के जो नगर हैं उसमें बीस हजार से उनचास हजार तक, चतुर्थ वर्ग में दस हजार से उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे तक, पांचवा जो वर्ग है उसमें पांच हजार से नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक, अर्थात दस हजार से कम जनसंख्या। और जो छठा और अंतिम वर्ग है उसमें पांच हजार से कम जो है जनसंख्या निवास करती है। तो जो चौथा, पांचवा और छठा है उसको लघु नगरों की श्रेणी में शामिल किया जाता है। किसमें? लघु नगरों की श्रेणी में। सर्वाधिक जो नगरीय जनसंख्या का भाग है वो प्रथम श्रेणी के नगरों में रहता है। इन सब चीजों को आप याद रखिएगा। जो आंकड़े आए हैं लगातार उसके अनुसार जो प्रथम, द्वितीय और तृतीय वर्ग के जो नगर हैं दोस्तों, इसमें बहुत तेजी से जनसंख्या वृद्धि हुई है। वहीं जो पांचवें और छठे वर्ग के नगर हैं उसमें लगातार जनसंख्या घट रही है, अर्थात ये छोटे-छोटे कस्बे हैं जिनकी जनसंख्या में लगातार ह्रास की प्रवृत्ति बनी हुई है। जो जो चौथे वर्ग की जन नगर वर्ग है वो लगभग स्थिर है, वहां की जनसंख्या न बहुत ते, तेजी से बढ़ रही है न बहुत तेजी से घट रही है। अगला है, एशिया के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर अधिकतम है? तो सबसे ज्यादा कहां पर वार्षिक वृद्धि दर है ये पूछ रहा है। तो सबसे ज्यादा आप देखेंगे तो पश्चिमी एशिया में बहुत तेजी से वृद्धि हो रही है जनसंख्या में, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या सर्वाधिक है? तो ये लिंगानुपात एक प्रकार से पूछ रहा है, तो लिंगानुपात न देकर के इस ढंग से पूछ लिया, इसका उत्तर होगा केरल। जिन तत्वों के आधार पर आदर्श जनसंख्या ज्ञात की जाती है तो मानव, एक तो मानव होने चाहिए, ज्ञात करने के लिए दूसरा संसाधन होने चाहिए, तो दोनों ही सही उत्तर है, ए इसका उत्तर होगा। निम्नलिखित संघ शासित राज्यों में स्त्री साक्षरता 2011 की जनगणना के अनुसार अधिकतम कहाँ है? स्त्री साक्षरता दर 2011 पूछ रहा है, तो सबसे ज्यादा कहाँ पर है? तो लक्षद्वीप में सबसे ज्यादा है। ये जो केंद्र शासित प्रदेश हैं इसमें सबसे ज्यादा साक्षरता दर महिलाओं में लक्षद्वीप में है। निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड भारत में किसी अधिवास को नगरीय केंद्र परिभाषित करने के लिए स्वीकार नहीं किया गया है? तो हमने कल भी यह प्रश्न बताया था आपको, इसमें भौतिक विस्तार की बात नहीं की जाती है, जनसंख्या घनत्व देखा जाता है, जनसंख्या का आकार देखा जाता है, अर्थात कितनी जनसंख्या रह रही है, और जो व्यावसायिक संरचना है, कौन किस व्यवसाय में, किस तरह के व्यवसाय में लोग लगे हुए हैं। जो गांव ग्राम होगा वहां पे मुख्यतः कृषि और पशुपालन से लोग जुड़े होंगे, प्राथमिक कार्यों से जुड़े होंगे, और जो शहर होंगे उसमें द्वितीयक और तृतीयक कार्यों से, अर्थात उद्योग धंधों में, रोजगार में और मतलब गैर कृषि कार्यों में लोग जुड़े होंगे। तो ये तीनों तो सही हैं। जो भौतिक विस्तार है इसका कोई उपयोग नहीं है, ठीक है, नगरीय केंद्र को परिभाषित करने में। ग्रामीण जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक पाया जाता है। ग्रामीण जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा कहां पाया जाता है? जो साउथ ईस्ट एशिया है, दक्षिण पूर्वी एशिया है, यहां पर सबसे ज्यादा ग्रामीण जनसंख्या पाई जाती है। इससे भारत हो गया है ना, बहुत ज्यादा ग्रामीण जनसंख्या पाई जाती है। समान जनसंख्या घनत्व दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? कई बार पूछा गया है, आइसोपाइक्निक कहते हैं। समान जनसंख्या घनत्व या जनघन जनघनत्व दर्शाने वाली जो रेखा होती है उसको आइसोपाइक्निक कहते हैं। तो ये थे 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। लाइक करें, शेयर करें, और आपको विभिन्न जो कोर्स हमारे चल रहे हैं, यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020, आरओ आरओ 2016 के लिए चल रहा है प्रारंभिक परीक्षा के लिए, मुख्य परीक्षा के लिए आंसर राइटिंग प्रोग्राम और पूरा मुख्य परीक्षा का सिलेबस, पीडीएफ वीडियोस सब कुछ आपको मिलेगा हमारे यहाँ। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना हो तो नीचे दिए नंबर से संपर्क कर सकते हैं, nine four five three double seven five zero three nine. Phone मत करिएगा, व्हाट्सएप पे केवल मैसेज करिएगा, डिटेल्स आपको दे दी जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।